marvel studios की एको इस सीरीज का ट्रेलर आ चुका है। टीजर वीजर कुछ नहीं, डायरेक्ट इन लोगों ने ट्रेलर ही अपलोड कर दिया, जिसका मैंने रिएक्शन भी किया है सेकंड चैनल पे, अगर नहीं देखा है तो देख लेना। लेकिन सच में मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मैं एको से ये तो बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ये सीरीज एक तो आर रेटेड होगी और इसमें इतना अच्छा हमें एक्शन देखने को मिलेगा। आई I mean mean, मुझे इतना तो पता था कि इसमें एक्शन होगा, हैंड टू हैंड कॉम्बैट्स होंगे, क्योंकि एको के पास ऑब्वियसली वैसी कोई पावर्स नहीं है जिसका वो यूज कर सके, तो हैंड टू हैंड कॉम्बैट्स ही उसके लिए एक जरिया है सीरीज को इंटरेस्टिंग बनाने का, एक्शंस को इंटरेस्टिंग बनाने का। लेकिन इतना अच्छा मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि इतना अच्छा और आर रेटेड एक्शन हमें देखने को मिलेगा। पहली बात तो मुझे ये अच्छी लगी कि हॉकाई के साथ इन लोगों ने जो भी किया, यानी हॉकाई की डिज्नी प्लस पे सीरीज जो आई थी उसमें इन लोगों ने जो किया कि वो सीरीज आर रेटेड नहीं थी या फिर उतना अच्छा हैंड टू हैंड कॉम्बैट हमें देखने को नहीं मिला था, उससे सीख के फैंस की सुन के daredevil की जो नेटफ्लिक्स वाली सीरीज आई थी उसमें जो ओरिजिनली जो हुआ था, यानी वो सीरीज आर रेटेड थी और बहुत ज्यादा ग्राउंडेड थी, हैंड टू हैंड कॉम्बैट्स तो माँ की आंख बहुत ही तगड़े थे। सो ट्रेलर देख के लग रहा है कि एको के साथ भी इन लोगों ने वैसा ही अप्रोच रखा और ऊपर से इस सीरीज में हमें kingpin भी तो नजर आ रहा है। और मजाक नहीं, ट्रेलर अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो marvel studios kingpin के नाम से एको को बेच रहे हैं, क्योंकि मार्वल और डिज्नी दोनों को ही पता है कि एको के लिए फैंस उतने भी ज्यादा एक्साइटेड नहीं है, जिसकी वजह से अगर kingpin का ही थोबड़ा डायरेक्टली दिखाया जाए तो फैंस तो ऐसे ही आ जाएंगे इस सीरीज को देखने। मतलब देख रहे हो इनकी स्ट्रेटेजी, ऑडियंस को बुलाना तो है लेकिन एको के नाम पे नहीं बल्कि kingpin के नाम पे। साथ ही ट्रेलर की शुरुआत भी इस तरीके से हुई है कि kingpin का कैरेक्टर एको से कैसे मिलता है, उनका दोनों का जो बॉन्ड है वो कैसे क्रिएट हुआ, एंड I guess इन दोनों का रिलेशन ही एको इस पूरी सीरीज का हाईलाइट होगा। और दूसरा हाईलाइट होगा इसका एक्शन, क्योंकि मजाल है ट्रेलर के स्टार्टिंग में ही kingpin एक बंदे को जिस तरीके से और ब्रूटली मारता है, मजा ही आ गया उसे देख के। मतलब इस ट्रेलर को देख के ओरिजिनल daredevil वाली फीलिंग आ रही थी, ऐसा लग रहा था कि मैं daredevil की सीरीज का ट्रेलर देख रहा हूँ। और रही बात एको इस सीरीज के स्टोरी की, तो स्टोरी से रिलेटेड ट्रेलर में ज्यादा कुछ रिवील नहीं किया है, बस हमें इतना ही पता चलता है कि इस सीरीज में एको की बैक स्टोरी दिखाई जाएगी, kingpin और एको का कनेक्शन दिखाया जाएगा। और हॉकाई में एको ने kingpin को गोली मार के उसकी जो आंख फोड़ी थी, जिसकी वजह से एको को लगा था कि kingpin अब मर चुका है, बट एको को अभी पता चल जाएगा कि kingpin अभी भी जिंदा है और अभी भी वो अपने गलत काम कर ही रहा है, जिसकी वजह से I think वो फिर से kingpin को मारने की तलाश में निकल जाएगी। और उसी दौरान बहुत सारे कांड होंगे, बहुत सारी फाइट्स हमें देखने को मिलेंगी, या फिर ऐसा होगा कि kingpin ने अपने लोगों को एको को वापस लाने के लिए भेजा है। जैसा कि मैंने कहा कि ट्रेलर हमें क्लियर नहीं करता, लेकिन इन दोनों में से कुछ भी हो सकता है। और ट्रेलर में मैंने इसके बाद जो चीज देखी उसके लिए मैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ। मैंने daredevil का कैमियो देखा, वो भी ट्रेलर में। अगर आप लोग मेरा एको के ट्रेलर वाला रिएक्शन देखोगे तो I think मैंने उसमें मिस कर दिया daredevil का कैमियो, लेकिन उसके बाद मैंने दो तीन बार और ट्रेलर देखा तो उसमें मैंने नोटिस किया कि daredevil भी इस सीरीज में है। अब देखो यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि daredevil हमें इस सीरीज में दिखाया तो जाएगा, लेकिन एको की बैक स्टोरी में, क्योंकि जब daredevil kingpin को पकड़ने की कोशिश करता है तो मे भी हो सकता है कि उसी दौरान एको ने daredevil के साथ फाइट की हो, क्योंकि daredevil का जो शॉट हमें इस ट्रेलर में दिखाया गया है उसमें लग रहा है कि एको ही daredevil के साथ फाइट कर रही है और ऊपर से daredevil का कॉस्ट्यूम भी रेड नजर आ रहा है। मतलब she Hulk में daredevil ने जो पीले कलर का कॉस्ट्यूम पहना था वो कॉस्ट्यूम यहाँ पे नजर नहीं आ रहा है, बल्कि daredevil का ओरिजिनल कॉस्ट्यूम यहाँ पे नजर आ रहा है रेड कलर का। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि प्रेजेंट टाइम के अंदर एक और daredevil की फाइट होती है और बाद में वो टीम अप करके kingpin को रोकते हैं। और हो सकता है कि एको इस सीरीज की जिस तरीके की एंडिंग होगी वही से daredevil बॉर्न अगेन में daredevil की स्टोरी आगे बढ़ेगी, क्योंकि एको इस सीरीज का कनेक्शन daredevil बॉर्न अगेन इस सीरीज के साथ नो डाउट होगा ही होगा। और हमें ट्रेलर में नजर आ रहा है कनेक्शन बनाया जा रहा है। नो डाउट एको ये सीरीज UNEXPECTEDLY तबाही कर सकती है, मार्वल की एक बेस्ट सीरीज में से एक बन सकती है अगर इस सीरीज की स्टोरी अच्छी हुई तो। ट्रेलर से तो हमें एक्शन और ब्रूटैलिटी नजर आ रही है कि वो तो होगा ही, बट उसी के साथ सीरीज की स्टोरी भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। मैं मजाक नहीं कर रहा, इस ट्रेलर को मैंने जितनी बार देखा है उतनी बार मुझे ये ट्रेलर पसंद आया है। और मैं यहाँ पे सिर्फ एक्शंस की या फिर ब्रूटैलिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि सिनेमाटोग्राफी भी अच्छी नजर आ रही है और साउंड डिजाइन तो माँ की आंख बहुत ही तगड़ा है। यानी kingpin ट्रेलर के स्टार्टिंग में जिस बंदे को पंच करता है तो रेज वाला जो आवाज निकालता है, उसकी चीख निकालता है, तो वो चीख हमें ट्रेलर में पूरे समय बैकग्राउंड में सुनाई देती है और मजाक नहीं, वो सच में बहुत ही कड़क था। यानी इस ट्रेलर को देख के लग रहा है कि मार्वल अभी सुधर रहा है। मार्वल ने जो हमें प्रॉमिस किया था, केविन फैगी ने हमें जो प्रॉमिस किया था कि क्वांटिटी पे नहीं बल्कि क्वालिटी पे फोकस किया जाएगा, तो वो चीज हमें नजर आ रही है। सच में एको के ट्रेलर को देखने से पहले मेरी इस सीरीज को लेके ज्यादा उम्मीदें नहीं थी, लेकिन UNEXPECTEDLY ये ट्रेलर मुझे सच में बहुत ज्यादा पसंद आया। वेल, ट्रेलर को लेके तो मेरे यही ओपिनियंस थे। आपको ये ट्रेलर कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताना। मैंने एको के ट्रेलर का रिएक्शन भी किया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो मेरा सेकंड चैनल है, उस पर मैंने वो वीडियो अपलोड किया है, जाके देख लो। और इसी चैनल पे कल मैंने लोकी सीजन टू के फिफ्थ एपिसोड को एक्सप्लेन और Breakdown किया है, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पे देख लेना, या फिर स्क्रीन पे वीडियो नजर आ रही होगी, टैप करके देख लो। साथ ही अगर आप लोगों को इस वीडियो में से थोड़ा सा भी कुछ पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है Chamber Of Secrets को, तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना। सो मिलता हूँ ऐसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।